भाग चौथा। Roohani Guldasta. महाराज जगत सिंह जी के वार्तालापों में से चुने हुए कुछ अंश। एक, केवल नाम पा लेने से ही कोई सत्संगी नहीं बन जाता। सत्संगी को अपने जीवन को संतमत के सांचे में ढालना चाहिए। उसका हर एक विचार, वचन और कर्म संतमत के उसूलों के अनुसार होना चाहिए। कथनी से करनी ज्यादा जरूरी है। विचारों की शक्ति तो और भी अधिक है। सत्संगी का रोज का जीवन और रहन सहन बहुत साफ और ऊंचे दर्जे का होना चाहिए। उसकी रहनी से ही ये जाहिर होना चाहिए कि वो पूरे सतगुरु का शिष्य है। दो, रत्ती भर अभ्यास मन भर ज्ञान से कहीं अच्छा है। संतमत के सिद्धांतों का ज्ञान किस काम का अगर उनके अनुसार हमारी रहनी ना हो। अमल और अभ्यास से रहित विद्वान उस पशु के समान है जिसकी पीठ पर किताबों का भार लदा हो। उपदेश देने से अभ्यास करना हजार गुना अच्छा है। उपदेश से उदाहरण अच्छा है। लंका का राजा रावण सिर्फ विद्वान ही नहीं था, वो वेदों का सबसे बड़ा टीकाकार पंडित भी था, पर उसके कर्मों ने उसके पांडित्य को झूठा साबित कर दिया, क्योंकि वो पर स्त्री हरण के नीच कर्म पर उतर आया। नतीजा हुआ उसका व उसके कुल का सर्वनाश। तीन, निर्मल और पाक दिल परमार्थ में तरक्की के लिए बहुत जरूरी है। एक बादशाह से गंदी कोठरी में आने की उम्मीद नहीं की जा सकती। जब कुत्ता तक किसी गंदी जगह पर नहीं बैठता तो काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार की मैल से भरे दिल में परमात्मा के आने की उम्मीद कैसे की जा सकती है? चार, हमारा शरीर जीवित परमात्मा का मंदिर है। इसे मांस, अंडे, शराब आदि के इस्तेमाल से कभी भी नापाक नहीं करना चाहिए और न ही इसे झूठ, काम, क्रोध, लोभ, घृणा, घमंड, शेखी, अहंकार और सांसारिक मोह ममता के प्रवाह में बहने देना चाहिए। इस सब गंदगी को बुहार कर इस मंदिर को मालिक के रहने के लायक बनाना चाहिए। पांच, कभी किसी का दिल ना दुखाओ। ये ऐसा पाप है जिसे खुद मालिक भी माफ नहीं करता। ये परमार्थ की जड़ ही काट देता है। हमें अपने विचार दूसरों पर नहीं थोपने चाहिए। सदा नम्रता का व्यवहार करना चाहिए और मीठे वचन बोलने चाहिए। प्रसिद्ध मुसलमान संत शेख फरीद कहते हैं, जे तऊ पीरिया दी सिक हियाऊ ना ठाहे कहीदा। अर्थात हे फरीद, अगर तुझे प्रीतम से मिलने की चाह है तो कभी किसी का दिल ना दुखा। फरीदा जे तै मारन मुक्कियां तिन्ना ना मारे घुम, आपनड़ै घर जाइए पैर तिन्ना दे चुम।
अर्थात, अगर लोग तुझे मुक्के मारते हैं तो बदले में उन्हें ना मार, बल्कि उनके पैरों को चूमकर अपने घर आ जा। छह, हमारा आंतरिक मार्ग डाकुओं से घिरा हुआ है। इनमें सबसे बदतर है काम वासना। ये चेतन माया लुभावनी बनकर हमें ठग लेती है। इस बहुत बड़े खतरे से होशियार रहो। जब भी मन में काम की भावना उठे, एक सिपाही की तरह सावधान होकर डटकर उसका सामना करो। उस समय अपने ध्यान को तीसरे तिल पर जमाकर अपने आप को सतगुरु के स्वरूप के पीछे छिपा लो। अपने आप को इस कोठरी में बंद कर लो। परमार्थ की दृष्टि से इस खतरे से सावधान होने का यही तरीका है। साहस और मजबूती के साथ मन का मुकाबला करो। मन से कभी हार ना मानो, उसके सामने कभी हथियार मत डालो। दुश्मन के सामने झुककर हम कभी नहीं जीत सकते। मन को हर दम डांट फटकार कर रखो। सात, कायरों की कभी जीत नहीं होती। संत मत शूरवीरों का मार्ग है। वे प्रीतम यानी परमात्मा को भेंट करने के लिए अपने सिर को हथेली पर रखकर मैदान में उतरते हैं। किले यानी प्रीतम के धाम को फतेह करने के लिए कोई भी कुर्बानी बड़ी नहीं है। सोहनी को महिवाल से प्यार था। महिवाल नदी के पार रहता था। तो सोहनी उससे मिलने के लिए मिट्टी के घड़े के सहारे तैरकर नदी पार करती थी। एक बार किसी ने उस घड़े की जगह एक कच्चा घड़ा रख दिया। नदी बाढ़ पर थी। सोहनी जानती थी कि नदी को पार करने की कोशिश मौत होगी, पर वो पीछे नहीं हटी। प्रेम की वेदी पर उसने हँसते हुए अपने प्राण न्योछावर कर दिए। मालिक के लिए प्यार में हमें इस निडर स्त्री की मिसाल को अपनाना चाहिए। अपने भजन सुमिरन में दृढ़ रहो। भजन में दृढ़तापूर्वक लगे रहो और बदन में जरा सा दर्द होने पर उठो नहीं। ये दर्द असल में शरीर रूपी कब्र में से, जिसे तुम इतना सजाते हो, रूह के सिमटाव की निशानी है। आठ। अगर संतों के मार्ग पर चलना चाहते हो तो तन, मन और धन की कुर्बानी के लिए तैयार रहो। अपनी इच्छाओं को रोको, मोह और ममता को त्यागो और निंदा अथवा तानों को सहने के लिए तैयार रहो। अगर इस आदर्श के अनुसार अपना जीवन नहीं ढाल सकते तो सफलता की आशा ना करो। याद रखो, संसार में कोई भी चीज़ उसकी पूरी कीमत अदा किए बगैर ना पा सकते हो और ना पा सकोगे।
केवल मूर्ख ही बिना कीमत दिए कुछ पाने की उम्मीद करते हैं। जो ये समझता है कि उसने बगैर मोल दिए कुछ पा लिया है, उसने असल में एक नए कर्ज का बोझ उठा लिया है। जब तक इस संसार में उस पर एक पाई का भी ऋण है, चुकाने के लिए उसे वापस यहाँ आना पड़ेगा। अगर अनाज का एक भी दाना पड़ोसी के खेत से अनजाने हमारे घर आ गया है, उसका भी हिसाब चुकाना पड़ेगा। हम जो कुछ भी पाते हैं, उसकी कीमत अदा करनी ही पड़ती है। ये कानून अटल है, इससे कोई नहीं बच सकता। ये भुगतान पैसे से, किसी चीज़ से या बराबरी के शुभ कर्मों के कुछ अंश देकर हो सकता है, पर हिसाब तो चुकाना ही होगा। बिना मेहनत के कुछ प्राप्त नहीं होता। सुख की कीमत दुख है। सोना तुम खान में से खोदकर ही निकाल सकते हो। मोती के लिए गहरे समुद्र में गोता लगाना पड़ता है। बगैर दर्द के कोई बच्चा पैदा नहीं होता। अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए मनुष्य क्या-क्या बलिदान नहीं करता। तो पूरा मोल चुकाए बगैर आप परमात्मा की प्राप्ति की आशा कैसे कर सकते हैं? इसके लिए आपको लगातार कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। कम खाना, कम बोलना और कम सोना होगा। ज़्यादा सामाजिक मेलजोल और चमक दमक से बचना होगा। अपने मन को दीन बनाना होगा, इंद्रियों को वश में करना होगा। आपकी और सब इच्छाएँ नष्ट हो जानी चाहिए, सिर्फ़ एक मालिक से मिलने की इच्छा ही बाकी रहनी चाहिए। इस संकरी गली में दो के लिए जगह नहीं है। यहाँ सिर्फ़ एक के लिए ही स्थान है, या तो परमात्मा के लिए या दुनिया की मोह माया के लिए। अगर मालिक को पाना चाहते हैं तो बाकी सब कुछ छोड़ना होगा। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो परमार्थ की राह छोड़ दें। मालिक और उसके प्यार की चर्चा ना करें। आप मालिक को धोखा नहीं दे सकते। अपने आप के सिवाय और किसी को धोखा नहीं दे सकते। नौ। परमार्थ के मार्ग में कामयाबी का गुर है भजन। ज़्यादा भजन और ज़्यादा भजन। सिर्फ़ तीन घंटे के भजन से दुनियादारी की ओर का पलड़ा ही भारी रहेगा। आपको पूरी तरह से सिर्फ़ मालिक के ख्याल में ही डूबे रहना चाहिए। चाहे आप कोई भी काम कर रहे हों, सारा दिन आपका ख्याल तीसरे तिल में मालिक की ओर लगा रहना चाहिए। चौबीसों घंटे मालिक से मिलने की तीव्र इच्छा व बेताबी, उसके विरह की पीड़ा और तड़प बनी रहनी चाहिए। खाते पीते, चलते फिरते, सोते जागते प्रतिपल उसका नाम होठों पर और उसका स्वरूप आँखों में बसा रहना चाहिए।
अनगिनत युगों से हम मालिक से बिछुड़कर बाहर बेलगाम आवारा भटक रहे हैं। हम मन और माया की जंजीर में इतने जकड़े हुए हैं कि मालिक को बिल्कुल भूल गए हैं। ये भी भूल गए हैं कि हम उसकी अंश हैं। हमें अंदर बाहर पूरे परिवर्तन की ज़रूरत है। हमें अपने मन से साफ़ कह देना होगा कि पिछले हज़ारों जन्मों में हम उसके हुक्म में चलते आए हैं। पर अब हमारा पक्का निश्चय है कि ये जन्म हम परमात्मा और सिर्फ़ परमात्मा की भक्ति में अर्पित कर दें। हमारी फुर्सत का हर एक क्षण भजन में लगना चाहिए। अब हमारा सारा समय मालिक का होना चाहिए। दस। नौजवान साधक एक विधवा युवती के समान हैं। दोनों को एक मज़बूत किले में रहना चाहिए। आपका किला आपका सतगुरु है। हर दम उनकी शरण में रहें। उनके हुक्म के खिलाफ कभी कदम ना उठाएँ। हमेशा उनके उपदेश और आदेश की चार दीवारी में रहें। उनकी शरण तथा ओट ले लें। उन्हें अपना एकमात्र आधार बना लें। तब आपका कोई नुकसान नहीं हो सकता। उस किले में अपने रहने के लिए एक सुरक्षित कोठरी बना लें जिसकी चार दीवारें हों। मौन, कम खाना, कम सोना और एकांत या अकेले में रहना। सबसे पहले है मौन। बातचीत करने में काफ़ी शारीरिक व आत्मिक शक्ति नष्ट होती है। मौन एक बड़ा गुण है। कम से कम बोलें। जब बहुत ज़रूरी हो तभी मुँह खोलें और जब बोलना ही हो तो बहुत नम्रता और मिठास के साथ बोलें। कभी भी किसी बात पर गुस्सा ना करें। दुनिया को चलाने का भार आप पर नहीं है। इसे उसी के लिए छोड़ दें जिसका ये काम है। अगर कोई व्यक्ति नासमझी का व्यवहार करता है तो ये ज़रूरी नहीं कि आप उसकी नकल करें या उसका ढंग अपनाएँ। हमेशा अपनी जबान को वश में रखें, जो दोधारी तलवार है। फिर आता है कम खाना। इसका संबंध भी जबान से है। हम ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं, क्योंकि खाने में हमारी जबान को स्वाद आता है। हमें सिर्फ़ उतना ही खाना चाहिए जितना ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है। हमें मालिक की भक्ति के हेतु जीने के लिए खाना चाहिए, खाने के लिए नहीं जीना चाहिए, जैसा कि कुछ लोग सोचते हैं। मनुष्य कम खाने से देवता और ज़्यादा खाने से पशु बन जाता है। अधिक खाने और अधिक सोने से मनुष्य परमात्मा के दर से दूर हो जाता है। खाने और सोने का रस हमारी आंतरिक दृष्टि को धुंधला कर देता है।
अपने पेट को खाली रख ताकि परमात्मा तुझे अपने प्रेम से भरपूर कर दे। अपना मुंह बंद कर ले ताकि परमात्मा तेरी आंखें खोल दे। तीसरा है कम सोना। नींद और खाने का आपस में संबंध है। ज्यादा खाने से हमेशा सुस्ती और नींद आती है। ज्यादा खाना हमें आलसी बनाता है। जितना हम कम सोएंगे उतनी ही अधिक आत्मिक उन्नति कर सकेंगे। हम जितना सोते हैं उतनी नींद की हमें जरूरत नहीं। रात में कुछ घंटों की नींद ही काफी होती है। इससे हमारी आंतरिक उन्नति होती है। और चौथा है एकांत, यानी जहां तक बने अकेले रहना। परमार्थ के अभ्यासी के लिए जितना भी हो सके अकेले रहना जरूरी है। लोगों का मेलजोल हमें मन मत पर ले आता है। हमारी कोशिश तो गुरुमत पर चलने की है। मनुष्यों से दूर भाग और अपने आप से ऊपर देख। ग्यारह। एक सत्संगी ने भजन के समय नींद आने की शिकायत की। महाराज जी ने फरमाया, साधक को उस अवसर का लाभ उठाना चाहिए जब उसे नींद आने लगती है। उस समय मन का झुकाव स्वाभाविक ही तीसरे तिल की ओर होता है। इसलिए इस नींद जैसी अवस्था का स्वागत करो, पर सो ना जाओ। भजन के समय उनींदापन महसूस हो सकता है, पर सोना नहीं चाहिए। जागते रहो और सचेत रहो। मन और इंद्रियों की नींद के समय की स्वाभाविक प्रवृत्ति का लाभ उठाओ और तीसरे तिल में आ जाओ। ये जागृत निद्रा की अवस्था बड़ी आनंदप्रद होती है। कुछ दिन इसका अभ्यास करो और देखो कि ये आंतरिक उन्नति में कितनी सहायक होती है। पर यह सावधानी रखनी चाहिए कि आप ना तो सो जाएं और ना पूरी तरह से जागते रहें। इस अवस्था में हमारा मन ब्रह्मांडी मन के साथ एक हो जाता है और कई नजारे व दृश्य देखता है। भजन करते समय और भजन के बाद कभी ना सोएं। बारह। एक सत्संगी से जो रिटायर होकर वह पेंशन प्राप्त करके आया था, महाराज जी ने फरमाया, इस दिन को अपनी जिंदगी का बहुत खुशनसीब दिन समझिए। आपने अपना कर्तव्य अच्छी तरह से पूरा किया। आपके सब सांसारिक दायित्व या फर्ज पूरे हो गए। अब आपको अपने लिए भी कुछ करना चाहिए। आज तक आप दूसरों का काम करते रहे हैं, अब अपना काम कीजिए। आपको अपने मन से सब सांसारिक इच्छाओं और लालसाओं को निकाल देना चाहिए। अपने मन से कह दें कि तू दुनिया में अपना खेल खेल चुका है, अब परमात्मा की बारी है। अपने मन को परिवार, संतान, घर जायदाद, रुपए पैसे, मान बढ़ाई, देश और सब सांसारिक संबंधों से हटा लें। मन को ऐसी अवस्था में ले आएं कि इन सब के होने या ना होने का आप पर कोई प्रभाव ना पड़े।
अब अपना पूरा ध्यान, सब सोच विचार और सारा समय परमात्मा और सिर्फ परमात्मा की ओर ही लगा दें। अब उसी के हो जाएं। मालिक के सिवाय और सब चीजों का ख्याल मन से निकाल दें। दिन रात भजन सुमिरन की चिंता रखें, दूसरी किसी बात की नहीं। मेहनत करें, बेधड़क होकर मन के साथ लड़ें। सतगुरु आपके साथ हैं, उनकी मदद से मन को वश में कर लें। तेरह। हमारे भोजन का हम पर बहुत प्रभाव पड़ता है। ये पुरानी कहावतें बिल्कुल सच हैं। जैसा आहार वैसे विचार और जैसा अन्न वैसा मन। राजसिक या तामसिक भोजन से बुरे विचार उत्पन्न होते हैं। सात्विक भोजन से शुद्ध विचार आते हैं। शुद्ध विचारों से अच्छा चरित्र बनता है और परमात्मा के प्रेम के लिए अच्छा चरित्र बहुत जरूरी है। परमात्मा के प्रेम के बिना कोई आत्मिक उन्नति नहीं हो सकती। ध्यान दीजिए कि राजसिक भोजन हमारे मन को बहुत चंचल बनाकर उसे संसार की ओर और अधिक प्रवृत्त करता है। इसमें अंडे, मछली, केसर, पेस्ट्री, नमक, मिर्च मसाले आदि तथा सब उत्तेजक पदार्थ जैसे चाय, कॉफी, गर्म दूध और ज्यादा मात्रा में खाना शामिल है। तामसिक भोजन हमारे अंदर आलस, क्रोध आदि उत्पन्न करता है। इसमें मांस, शराब, तंबाकू, मादक पदार्थ, भारी और बासी खाना आदि आते हैं। वास्तव में किसी भी भोजन की बहुत ज्यादा मात्रा तामसिक प्रभाव रखती है। सात्विक भोजन से हमारे मन में शांति आती है और पवित्र विचार उत्पन्न होते हैं। इसमें फल, सब्जियां, दूध कम मात्रा में और बहुत गर्म नहीं हो, मक्खन, पनीर आदि दूध की चीजें, शहद, बादाम, जौ, गेहूं, दालें, चावल आदि शामिल हैं। इसमें सब सादे और हल्के पदार्थ आते हैं यदि वे कम मात्रा में खाए जाएं। सदा शुद्ध सात्विक भोजन करें। सात्विक भोजन भी नेकी और ईमानदारी से कमाया जाना चाहिए और उस कमाई में से बुजुर्गों को और दूसरे सब लोगों को उनका उचित हिस्सा दे दिया जाना चाहिए। खाना सादा और हल्का होना चाहिए और उसे प्रसन्नचित होकर पकाना और खाना चाहिए। कम खाना चाहिए और खाने से पहले देने वाले यानी परमात्मा का शुक्रगुजार होना चाहिए। चौदह। मलिन विचार आत्मिक उन्नति में बहुत बड़ी रुकावट होते हैं। वे विष के समान हैं। सावधान रहो और बुरे विचारों से फौरन मन को मोड़ लो। अगर फुंसी को खुजलाओगे तो वो बढ़कर एक दिन जहर से भरा फोड़ा बन जाएगी।
पंद्रह। अपने मन को हमेशा सुमिरन में लगाए रखो। क्या इसमें कुछ खर्च होता है? हर समय नाम का सुमिरन करते रहो, जैसे छोटे बच्चे एक, दो, तीन, चार दोहराते रहते हैं। सुमिरन एक बहुत बड़ी ताकत है। सिर्फ सुमिरन से ही हमारे अंदर संकल्प शक्ति का विकास हो सकता है। सुमिरन धीरज और दृढ़ता के साथ बिना रुके करते रहना चाहिए। ये लगातार बिना रुके अटूट रूप से निरंतर चलता रहना चाहिए। सोलह। एक सत्संगी ने शिकायत की, महाराज जी, मेरा मन मुझे भजन में नहीं बैठने देता है और जब मैं बैठता हूं तो ये सुमिरन भुला देता है। महाराज जी मुस्कुराए और बोले, अच्छा, तो आपका मन और क्या करे? वो तो बड़ी ईमानदारी और तत्परता से अपने कर्तव्य का पालन कर रहा है। क्या आपको भी अपना कर्तव्य पूरा नहीं करना चाहिए? पूरी ताकत से मन का मुकाबला करें। इस अवस्था में मन और आत्मा के बीच जबरदस्त लड़ाई है। मन के साथ जरा भी रियायत ना करें। सबसे अच्छा तरीका तो यह है कि पहले आप ही मन पर धावा बोल दें और उस पर चोट करते रहें, ताकि उसे कभी बदले में हमला करने का मौका ही ना मिले। सत्रह। ध्यान को पूरी तरह से तीसरे तिल पर एकाग्र करके भजन करना चाहिए। ध्यान या तवज्जो के साथ ही सुमिरन होना चाहिए और उस समय तन, मन और जबान स्थिर तथा देखने और सुनने की शक्तियां क्रिया रहित रहनी चाहिए। अठारह। सत्संगियों को विचार करने की, स्पष्ट और सही विचार करने की आदत डाल लेनी चाहिए। बहुत कम लोग विचार करते हैं। हमें गुस्सा क्यों आता है? क्योंकि हम विचार नहीं करते। लोग काम वासना का शिकार क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वे सोचते नहीं। एक माता अपने पुत्र की मृत्यु पर क्यों रोती है? कई लोग धन या संपत्ति के नुकसान पर आत्महत्या क्यों कर लेते हैं? क्योंकि वे सोचते नहीं। विचार नब्बे प्रतिशत अभ्यास है। विचारशीलता एक वरदान है। यह थोड़े से अभ्यास से प्राप्त की जा सकती है। हम अपने बहुत से काम बिना सोचे समझे एकाएक ही कर बैठते हैं। हमेशा शांतिपूर्वक विचार करें। अगर आप ये जानते हैं कि क्रोध से आपके जिगर और हृदय को कितना नुकसान होता है, तो आप कभी किसी बात पर गुस्सा ना करते। किसी डॉक्टर से पूछिए, वो आपको बताएगा कि गुस्से के दौर में किस प्रकार हमारे खून में जहर फैल जाता है। उन्नीस। क्या चिंता से आज तक कोई भी समस्या हल हुई है? चिंता उलझे हुए विचारों से उत्पन्न होती है। स्पष्ट व सही विचार की आदत डालें और अपने दुख और कष्ट को हंसकर भुला दें। जब तक मनुष्य हंस सकता है, खुद शैतान भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
क्या हंसने में कोई खर्चा होता है? हंसना उतना ही आसान है जितना कि चिंता करना या चिड़चिड़ाना। केवल शुरू में थोड़ी कोशिश करनी पड़ती है। कुछ समय के बाद तो हंसना एक आदत ही बन जाती है। आपका चिंता करना यह बतलाता है कि आपको परमात्मा की रहमत में और खुद परमात्मा तक में भरोसा नहीं है। मालिक को उसकी मौज के माफिक ही सब कुछ करने दें। उसे अपनी इच्छा पर चलाने की कोशिश न करें। अपने आप को उसकी मौज और रजा में राजी रखेंगे तो कभी दुखी नहीं होंगे। बीस। तेज शस्त्र से शरीर पर किया गया घाव तो समय पाकर भर भी जाता है, पर जबान द्वारा इंसान के दिल पर किया गया जख्म कभी नहीं भरता। कभी किसी जीव का दिल ना दुखाओ। इस बात को भी उतना ही ज़रूरी समझना चाहिए जितने ज़रूरी मांस आदि न खाने के वे प्रण हैं जो हम नामदान के समय लेते हैं। अनुशासन और नियमों का सख्ती के साथ पालन किए बिना भजन और अभ्यास नहीं हो सकता। मांस आदि न खाने के वचन का ध्येय है कि हमारे मन में अहिंसा व दया के भाव जम जाएँ। अहिंसा का अर्थ है मन, वचन और कर्म के द्वारा किसी जीव को हानि और चोट ना पहुंचाना। याद रखो, ज़िंदगी सबको प्यारी है। पतंजलि ऋषि ने योगियों के लिए अपने योग शास्त्र में पाँच यमों और पाँच नियमों का वर्णन किया है। ये दैनिक जीवन के लिए बड़े अच्छे उसूल हैं, जिनका पालन करके सत्संगी भी लाभ उठा सकते हैं। पाँच यम ये हैं। पहला, अहिंसा। किसी भी जीव को मन, वचन या कर्म से चोट या हानि ना पहुंचाना। दूसरा, सत्य। झूठ ना बोलना, अर्थात मन, वचन और कर्म से सच्चा होना। तीसरा, अस्तेय, चोरी ना करना। जो वस्तु आपकी नहीं है, उसकी ना तो इच्छा करना और ना उसे ग्रहण करना। चौथा, ब्रह्मचर्य। मन, वचन और कर्म से काम वासना का त्याग, अर्थात संयम से रहना तथा वीर्य की रक्षा करना। और पांचवा है अपरिग्रह, यानी संग्रह की भावना का त्याग, अनावश्यक वस्तुओं को इकट्ठा ना करना, त्याग करना। पाँच नियम ये हैं। पहला है शौच, यानी स्वच्छता। दूसरा है संतोष, यानी तृप्ति। तीसरा है तप, यानी स्वेच्छा से आत्मनियंत्रण करना। चौथा है स्वाध्याय, यानी धर्म ग्रंथों का अध्ययन करना। और पांचवा है ईश्वर प्रणिधान, यानी परमात्मा में अटूट विश्वास रखना और अपने आप को उसकी मौज पर छोड़ देना, परमात्मा की प्राप्ति की कोशिश करना।
इक्कीस। एक बार सत्संग में महाराज जी सतगुरु के अद्भुत आंतरिक नूरी स्वरूप के तेज और जलाल का वर्णन कर रहे थे। एक सत्संगी उठा और बोला, महाराज जी, मुझे आपके नूरी स्वरूप के रोज दर्शन होते थे, पर अब एक महीने से दर्शन नहीं हुए हैं। महाराज जी ने कहा, आपके मन पर किसी रंज या खुशी का असर पड़ा होगा। सत्संगी ने जवाब दिया, जी हाँ, मेरे इकलौते पुत्र की मृत्यु हो गई है। तब महाराज जी ने फरमाया, सतगुरु तो हमेशा अंतर में मौजूद हैं। जब हमारा मन एकाग्र होकर ऊपर चला जाता है तो उनके दर्शन करता है, पर जब वो व्याकुल होता है तब नीचे गिर जाता है और सतगुरु के दर्शन नहीं कर पाता। क्या रंज करने से आज तक किसी का कोई काम बना है या चिंता से कभी किसी का भला हुआ है? भजन सुमिरन बराबर करते रहो, यही शांति, सुख और आनंद का स्रोत है। बाईस। युवावस्था में साफ, पवित्र और सदाचारपूर्ण जीवन बिताने के लिए एक पैगंबर के जैसे साहस, वीरता और दृढ़ संकल्प की जरूरत है। तेईस। आप जानना चाहते हैं कि पूरा गुरु कौन होता है और उसकी दात क्या होती है। पूरा गुरु मनुष्य के रूप में परमात्मा या परमात्मा में समाया हुआ मनुष्य होता है। सतगुरु वो मनुष्य होता है जिसके रूप में कुल मालिक, सतनाम या अनहद शब्द इस धरती पर आकर निवास करता है। वो देहधारी शब्द होता है। सतपुरुष अपना धाम छोड़कर अपने आप को मनुष्य के चोले में छिपाकर अपने पुत्र की तलाश में उन खाना बदोशों की बस्ती में जाता है जो उसके पुत्र को उठाकर ले गए हैं। वो उन खाना बदोशों के साथ रहता है और उनके जैसा ही जीवन व्यतीत करता है, लेकिन उसका पुत्र उसे नहीं पहचानता, उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता। बड़ी मुश्किल से वो अपने पुत्र को अपने साथ महल में चलने के लिए मना लेता है, ताकि पुत्र खुद अपनी आंखों से देख सके कि वो कितनी बड़ी दौलत का हकदार है। उसे खाना बदोशों की बस्ती से निकालकर राजमहल में लाकर वो बैठने को सिंहासन देता है। वो तब तक अपने पुत्र को नहीं छोड़ता जब तक पुत्र अपने राजमहल के वैभव में पूरी तरह बस नहीं जाता। चौबीस। वही सुखी है जिसकी इच्छाएं व जरूरतें कम हैं। इच्छाएं व जरूरतें जितनी कम होंगी, इंसान उतना ही अधिक सुखी होगा। जिनको कछु ना चाहिए सो ही सहनसा।
हमारी इच्छाएं ही हमें दरिद्र बनाती हैं। जिसकी कोई इच्छा नहीं, वही सबसे अमीर है। अपने भारत निवास के दिनों में सिकंदर महान एक साधु से मिलने गया जो Beas नदी के किनारे रहता था। सिकंदर ने उसकी असाधारण शक्तियों के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था। सिकंदर ने उसे एक बड़ के पत्तों से बनाई गई छतरी की छाया में ताड़ के पत्ते पर बैठा हुआ देखा। यही उस साधु की संपत्ति थी। जब सिकंदर को यह पता चला कि उस साधु ने मूसलाधार वर्षा, कड़कती धूप और तेज सर्दी में भी अपनी सारी जिंदगी वहीं गुजारी है, तो उसने साधु के लिए एक घर बनवाना चाहा। साधु ने इनकार कर दिया और कहा, मकान क्यों बनाया जाए? क्या हमें यहां हमेशा के लिए रहना है? तब सिकंदर ने पूछा, क्या मैं आपकी कोई और सेवा कर सकता हूं? इस पर साधु ने उत्तर दिया, हां, मैं चाहता हूं कि आपका कोई भी आदमी मेरे पास ना आए। सिकंदर ने अपनी मृत्यु के समय अपना आधा राज्य उस व्यक्ति को देने की घोषणा की जो उसे केवल इतने समय के लिए जीवित रख सके जिसमें वो अपनी माता से मिल सके। परंतु वैद्यों ने उत्तर दिया कि चाहे वो अपना सारा राज्य भी दे दे तो भी वे उसकी जिंदगी में एक सांस भी नहीं जोड़ सकते। राजा की आंखों से आंसू बह निकले और एक ठंडी आह भरकर उसने कहा, अफसोस, अगर मुझे मालूम होता कि एक एक सांस इतनी कीमती है तो मैं कभी भी अपनी सांसों को फिजूल के कामों में बर्बाद ना करता। तब उसने हुक्म दिया कि अर्थी ले जाते समय उसके दोनों हाथ कफन के बाहर रखे जाएं और हथेलियां ऊपर की ओर हों, ताकि दुनिया को मालूम हो जाए कि सिकंदर महान, जो विश्व विजय के स्वप्न देखा करता था, इस संसार से खाली हाथ जा रहा है। 25। पवित्र नैतिक जीवन बिताने पर जितना भी जोर दिया जाए कम है। आत्मिक उन्नति के लिए उच्च नैतिक चरित्र बहुत ही जरूरी है। नाम और काम एक साथ नहीं रहते। ये वैसे ही एक दूसरे के वैरी हैं, जैसे अंधकार और प्रकाश। जिस हृदय में काम है उसमें नाम प्रवेश नहीं करता, और जब नाम आता है तो काम गायब हो जाता है। सत्संगी को संसार के लिए मिसाल बनकर रहना चाहिए। उसके नेत्रों से पवित्रता झलकनी चाहिए, उसके शरीर से परमार्थ की खुशबू आनी चाहिए। भोग विलास के जीवन से बचो और काम भावना को मन से निकाल दो। शरीर के नौ द्वारों से ऊपर उठने पर ही नेक, शांत और संतोषपूर्ण जीवन बिताया जा सकता है। एक और तो काम वासना में डूबे रहना और दूसरी ओर मालिक के दरबार में प्रवेश पाने की आशा करना निरा मजाक है। ऐसे लोगों के लिए वो द्वार कभी नहीं खुलेगा। 26।
सतगुरु का नूरी स्वरूप इतना ज्योतिर्मय, सुंदर और आकर्षक है कि उसके दर्शन के बाद इस संसार का कोई भी रूप हमें सुंदर नहीं लगता और संसार का सब मोह छूट जाता है। मालिक के प्रति तीव्र और अगाध प्रेम तथा उसके वियोग की ज्वाला और तड़प उसके दर्शन की प्राप्ति के लिए बहुत ज़रूरी है। प्रेम की आग सब गंदगी और मैल को भस्म कर देती है। केवल प्रीतम से मिलाप की इच्छा ही बाकी रह जाती है। सत्ताईस। किसी की निंदा ना करो। ये महापाप है। दूसरे पापों में शायद कोई सुख या मनोविनोद होता हो, पर बताओ, निंदा में कौन सा सुख है? शीराज के प्रसिद्ध महात्मा शेख सादी कहते हैं, अगर मुझे किसी की निंदा करनी हो तो मैं अपनी माता की ही निंदा करूँगा, ताकि मेरे अच्छे कर्मों का फल यदि किसी को मिलना है तो वो मेरी माता को ही मिले। महाराज बाबा सावन सिंह जी कहा करते थे कि निंदा करने वाले के सभी अच्छे कर्म निंदित व्यक्ति के लेखे में जमा हो जाते हैं। निंदक हमसे मजदूरी लिए बगैर हमारे पापों को धो देता है। 28। अगर कोई हमारी थोड़ी सी भी मदद करता है तो हम कितने खुले दिल से उसका धन्यवाद करते हैं। माता, पिता और शिक्षक अपने बच्चे में सदाचार के गुण जागृत करने की कोशिश तो करते हैं, पर अफसोस, बच्चे अपने विकास काल में आत्मिक खुराक से खाली रह जाते हैं। उनकी शिक्षा में इससे ज़्यादा खोखलापन और क्या हो सकता है कि वे परमात्मा के बारे में अनजान हैं, जो हर नेकी और गुण का स्रोत तथा सब दातों का भंडार है। जब शिक्षा में इस बुनियादी उसूल को नजरअंदाज किया जाता है तो आगे चलकर जीवन भ्रम और उलझनों से घिर जाता है तथा आदरपूर्ण व्यवहार और निर्मल नैतिक चरित्र की परंपरा का ह्रास या पतन होता जाता है। माता पिता का कर्तव्य है कि वे अपने बच्चों को परमात्मा और परमार्थ के बारे में बतलाएँ, उनमें सही व स्वस्थ विचारधारा को जागृत करें और उनके जीवन को सदाचार की नींव पर खड़ा करें। उनतीस। ये जीवन हमारे अस्तित्व की अनंत श्रृंखला की एक कड़ी है। शरीर नष्ट हो जाता है, पर आत्मा सदा रहती है। वो अमर है। वो मालिक से अपने दुखपूर्ण वियोग और संसार में व्यर्थ भटकने की अवस्था से निकलकर परमात्मा के धाम में आनंदपूर्वक वापस लौटने का मार्ग अपनाती है। महान राजस्थानी संत दादू कहते हैं, मैं तब भी था जब संसार नहीं था, मैं तब भी रहूँगा जब संसार का अंत हो जाएगा।
तीस। बेमतलब और बेकार की बातचीत में ना लगें। अगर आपको अपनी रूहानी दौलत से महरूम होने का बोध है तो हर मिनट अपनी रूहानी विरासत को पाने की कोशिश करें। अगर आप फिजूल की बातचीत यानी गपशप करते हैं तो परमात्मा से की गई आपकी प्रार्थनाएँ मात्र मजाक हैं। ये गपशप आपको ढोंगी साबित करती है। ये रूहानियत की जड़ को ही काट देती है। एक और तो परमात्मा से दया मेहर की याचना करना और दूसरी ओर अपने कीमती समय और शक्ति को बेकार खर्च करना, इन दोनों का आपस में कोई मेल नहीं। सोचिए अधिक, बोलिए कम। इकतीस। मेरे पास अक्सर सत्संगियों की शिकायतें आती हैं कि मन उनको अभ्यास में नहीं बैठने देता। वे बहुत आसानी से मन के बहकावे में आ जाते हैं। अगर आत्मा में बल नहीं है और शरीर भी कमजोर है तो इलाज ही क्या है? आसन पर बैठे रहने और रूह के सिमटने से जरा सी भी तकलीफ होते ही मन अभ्यासी को भजन से उठने के लिए उकसाता है। हमें इस अटल नियम को याद रखना चाहिए कि बगैर तकलीफ के कुछ भी प्राप्त नहीं होता। केवल बड़े साहसी योद्धा ही जो मौत को गले लगाने, यानी दुनिया की खुशियों से मुंह मोड़कर नौ द्वारों को खाली करने और काल तथा कर्मों के दुर्गम अंधकारपूर्ण गढ़ पर धावा बोलने के लिए तैयार हों, अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। सुनिए, प्रेमी लोग क्या कहते हैं। ए फरीद, उसके महल में पहुंचने की कोशिश में मेरा शरीर भट्ठी के समान तप रहा है और मेरी हड्डियां लकड़ी की तरह जल रही हैं। क्या मैं रुक जाऊं? नहीं। जब मेरे पैर सूख जाएंगे और हिल भी ना सकेंगे, तब अपने प्रीतम की एक झलक मात्र देखने के लिए मैं अपने सिर के बल चलूंगा। बत्तीस। सत्संग में एक अमेरिकन महिला ने कर्मों और संस्कारों के बारे में पूछा। महाराज जी ने उत्तर दिया, हमारे किए हुए कामों और उनकी प्रतिक्रिया या फल को कर्म कहते हैं। कारण और कार्य का, कर्म और फल का ये कानून अपने आप लागू होता है। अपने किए कर्मों के फल से कोई नहीं बच सकता। जो हमने बोया है उसे काटना ही होगा। मनुष्य के पिछले कर्मों से जन्म लेने वाली सहज पर दबी हुई प्रवृत्तियों को ही संस्कार कहते हैं। संस्कार उसके पिछले जन्मों से चले आते हैं और इस जन्म में उसके कर्मों को प्रभावित करते हैं।
तैंतीस। उसी महिला ने सत्य और परमात्मा की खोज में तर्क और बुद्धि की उपयोगिता के बारे में कुछ सवाल पूछे। महाराज जी ने फरमाया, ध्यानपूर्वक सुनिए, परमात्मा ने हमें बुद्धि केवल इस संसार का कामकाज करने के लिए ही दी थी। बुद्धि वो शक्ति है जिसके द्वारा हम अपने सांसारिक अनुभवों का विश्लेषण करके कोई निष्कर्ष निकाल सकते हैं और उसे नजर में रखकर आगे ठीक तरह से काम कर सकते हैं। जब बुद्धि का कार्य क्षेत्र इतना सीमित है तो वो उस सूक्ष्म और गहरी रूहानी हकीकत को कैसे समझ सकती है? सांसारिक अनुभवों का संबंध तो बाहर की ओर ले जाने वाले नौ द्वारों से है, जबकि आत्मा का क्षेत्र दसवें द्वार के अंदर है। और फिर वातावरण तथा परंपरा, देश और काल, पसंद व नापसंद आदि के साथ तर्क प्रणाली और बुद्धि में अच्छा खासा परिवर्तन होता रहता है। एक रशियन और एक अमेरिकन, एक युवा और एक वृद्ध मनुष्य एक दूसरे से बिल्कुल अलग ढंग से सोचते हैं। काम और क्रोध में मनुष्य के विचार कितने अधिक दूषित हो जाते हैं। जब तर्क और बुद्धि का मापदंड या पैमाना हर दम बदलता रहता है तो इसके माप पर क्या भरोसा किया जा सकता है? अमेरिकन महिला ने पूछा, तब परमात्मा की प्राप्ति के लिए हमें किसका आसरा लेना चाहिए? महाराज जी ने समझाया, जब जिज्ञासु नौ द्वारों को बंद करके दुनिया से मुंह मोड़कर अंतर की यात्रा शुरू करता है, तब परमात्मा का ज्ञान शुरू होता है। अंतर के अनुभव और उनकी समझ बुद्धि की पहुंच से परे हैं। केवल आत्मा ही उनको समझ सकती है। उस गूढ़ रूहानी रहस्य को कोई भी बौद्धिक चतुराई सुलझा नहीं सकती, पर आत्मा उस हकीकत को, परम सत्य को देख लेती है और जान लेती है। परमात्मा की अंश होने के नाते आत्मा जैसे जैसे उसकी चेतनता बढ़ती है, उस असीम को समझने लगती है और जब परमात्मा से साक्षात्कार हो जाता है, तब आत्मा अपने मूल यानी परमात्मा में विलीन हो जाती है। इसलिए इस कमजोर और सीमित बुद्धि से केवल तर्क के खिलवाड़ द्वारा सूक्ष्म आत्मिक रहस्यों को समझने की आशा ना करो। सांसारिक तथ्यों के क्षेत्र में भी बहुत कुछ हमारी समझ से परे रह जाता है। फिर इंद्रियों की पहुंच से परे के लोगों के बारे में हम क्या कह सकते हैं? एक बच्चा अपनी माता से पूछता है, मां, मैं कैसे पैदा हुआ? मां को जवाब मालूम है, पर वो ये भी जानती है कि बच्चा समझ नहीं सकता। इसलिए वो हंसकर जवाब देती है, मैंने एक खानाबदोश लड़की से तुझे एक पैसे में मोल लिया है।
चौंतीस। एक महिला जिसका पुत्र पढ़ाई के लिए हवाई जहाज़ से विदेश यानी यूरोप जा रहा था, महाराज जी के पास आई और बोली, महाराज जी, मैं आजकल बहुत चिंतित रहती हूँ। महाराज जी ने उसकी चिंता का कारण पूछा। वो बोली, मेरा लड़का आगे की पढ़ाई के लिए कल हवाई जहाज़ से यूरोप जा रहा है। महाराज जी कुछ मुस्कुराए और बोले अच्छा तो इसमें चिंता की क्या बात है? चिंता हवाई यात्रा की है, पढ़ाई की या कल की? महिला भी हंस पड़ी और बोली, महाराज जी, जब मैं हवाई यात्रा के खतरों का ख्याल करती हूँ तो मेरा दिल बैठ जाता है। महाराज जी ने कहा, हवाई यात्रा के आराम तथा सुविधा और उससे मंजिल तक जल्दी पहुँचने के बारे में क्यों ना सोचा जाए? महाराज जी ने आगे फरमाया, मनुष्य इसी तरह अपने आप के लिए चिंताएँ बना लेता है। हमारी निन्यानवे प्रतिशत चिंताएँ हमारी अपनी पैदा की हुई और आधारहीन होती हैं। महाराज जी ने शेक्सपियर की एक पंक्ति दोहराई, जिसका अर्थ है कि आने वाली विपत्ति का डर हमें खुद उस विपत्ति से कहीं अधिक दुखी कर देता है। विपत्ति तो शायद आए और शायद आए ही नहीं। पैंतीस। परमात्मा के प्रति प्रेम बनाए रखने के लिए हमारे प्रेम को लगातार खुराक की ज़रूरत है। बगैर ईंधन के आग की तरह वो बुझ सकता है। भजन सुमिरन वो ईंधन है जो इस आग को जलाए रखता है। इसलिए भजन में एक दिन का भी नागा ना करो। भजन में एक दिन की लापरवाही हमारे सफ़र की प्रगति को एक महीना पीछे कर देती है। छत्तीस। ज़िंदगी इस लायक नहीं है कि हम इसके बारे में बहुत चिंता या फ़िक्र करते रहें। ये नादानी में शुरू और चिता में समाप्त होती है। चाहे हमें अच्छा लगे या ना लगे, पर एक दिन तो इसका अंत होगा ही और बीच का समय भी जैसे तैसे गुजर ही जाता है। ज़िंदगी की परेशानियों को हंसकर भुला देना ही बुद्धिमानी है। सैंतीस। एक कम उम्र की महिला जिसके पति की हाल ही में मृत्यु हुई थी, दुख में इतनी डूबी हुई थी कि उसने महाराज जी से विनती की कि उसे उठा लें। उसने कहा, महाराज जी, मैं मरना चाहती हूँ। महाराज जी ने जवाब दिया, आपकी मौत क्या आपके उन कर्मों को खत्म कर देगी जिनकी वजह से ये दुख आया है? नहीं, आपके वे कर्म दूसरे जन्म में भी साथ जाएँगे। फिर कर्मों के इस कर्ज को अभी क्यों ना चुका दिया जाए? बजाय इसके कि कर्मों के भारी कर्ज में एक और पाप, सबसे बड़ा पाप, आत्महत्या जोड़ा जाए।
अड़तीस। मेरे दोस्तों, इस मार्ग पर कठिन परिश्रम करना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम यथाशक्ति मेहनत और कोशिश नहीं करते, वो द्वार नहीं खुल सकता। उनतालीस। हमारी प्रार्थनाएँ और अरदासें व्यर्थ हैं जब तक कि हम अपनी ओर से द्वार खोलने की पूरी कोशिश के द्वारा उन्हें सबल नहीं बनाते। सतगुरु जानते हैं कि नाम के लिए हमारी इच्छा और प्यास दिखावटी है। हमारी प्रार्थनाएँ निष्कपट और सच्ची नहीं हैं। हमारा मन अभी भी दुनिया और उसके पदार्थों की कामनाओं से भरा हुआ है। वो वासनाओं और लोभ में डूबा हुआ है। सांसारिक मान बढ़ाई और यश के पीछे भाग रहा है। वो हर दम गुरूर और अकड़ में रहता है। याद रखिए, सतगुरु को धोखा नहीं दिया जा सकता। जब तक उससे मिलाप की तड़प तीव्र और सच्ची नहीं है, वो खामोश रहता है और ध्यान नहीं देता। चालीस। जब तक बच्चा गुड़ियों और खिलौनों से खेलता रहता है, माँ भी उसके बारे में फ़िक्र नहीं करती। पर जिस समय वो अपने खिलौनों को फेंक देता है और माँ के सिवाय और कुछ नहीं चाहता तो माँ भी उसकी चीख पुकार को अनसुना नहीं कर सकती। उसे अपनी गोद में लेने के लिए वो दौड़ी आती है। इसी प्रकार जब तक हम औरों के आसरे रहते हैं, परमात्मा हमें वैसे ही रहने देता है। पर बार बार की चोट और निराशा के बाद जब हम उसे अपना एकमात्र आधार मानकर अपने आप को बिल्कुल उसके आसरे छोड़ देते हैं तो वो उसी क्षण हमारी मदद के लिए आ जाता है। इकतालीस। सुमिरन करने में ऐसी कौन सी मुसीबत है? क्या इसका कोई दाम देना पड़ता है? क्या आपको अपने सिर पर कोई भार या बोझ लादना पड़ता है? या क्या आपको बंदूक की गोली या तोप के गोलों का सामना करना पड़ता है? इसमें तकलीफ़ क्या है? बस आराम से किसी कुर्सी पर बैठकर मन से नामों को दोहराते रहिए। तभी एक आवाज़ आई, महाराज जी, मन भटकता रहता है। महाराज जी ने कहा, ठीक है, उसे भटकने दीजिए। आप अपना सुमिरन करते रहिए। परमात्मा की याद में बिताया हुआ हर एक क्षण आपके हिसाब में जमा होता है। दिन में दो बार सारबचन या संतमत की किसी और पुस्तक में से दो तीन शब्द पढ़िए। इससे काफ़ी मदद मिलेगी। बयालीस। भक्त के सब कार्य दुनियादारों के तरीकों से उल्टे होते हैं। प्रीतम को देखने के लिए वो अपनी आँखें मूंद लेते हैं। लोग धन की कामना करते हैं, उन्हें गरीबी प्यारी होती है। लोग दुनिया के सुखों के पीछे भागते हैं, वे दुख की चाह करते हैं। लोग ज़िंदगी के पुजारी हैं, उन्हें मौत से प्यार होता है।
तिरतालीस। हर एक मंदिर और मस्जिद के प्रवेश द्वार पर लिख दो कि परमात्मा मजहबों और संप्रदायों से दूर मनुष्य के अंतर में रहता है। चौवालीस। अंतर में सतगुरु का नूरी स्वरूप तभी प्रकट होगा जब संसार की सभी कामनाओं को वहाँ से बाहर निकाल दिया जाएगा। पैंतालीस। एक यूरोपियन सत्संगी को उत्तर देते हुए महाराज जी ने फरमाया कि संत सांसारिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए चमत्कार दिखाने या आत्मिक शक्ति का प्रयोग करने का समर्थन नहीं करते। एक पहुँचे हुए सत्संगी के लिए बीमारी को दूर करना, अंधे को दृष्टि देना या मुर्दे को जीवित कर देना कठिन नहीं है। पर मालिक के निर्णय और फरमान के खिलाफ ऐसा क्यों किया जाए? संतों को अपने अहंकार की पूर्ति नहीं करनी है, ना उन्हें कोई मतलब साधना है। वे परमात्मा की हुकूमत चाहते हैं, अपनी नहीं। आप सबको गुरु हरगोबिंद जी के नौ वर्षीय पुत्र बाबा अटल का हाल मालूम है। बाबा अटल अपने दोस्त मोहन के घर उससे अपने पिछले दिन के खेल की बारी लेने गए तो उन्होंने मोहन को ज़मीन पर लेटे हुए और उसके माता पिता तथा संबंधियों को उसके चारों ओर बैठकर रोते हुए देखा। लोगों ने उन्हें बताया कि मोहन मर गया है। बाबा अटल ने कहा, नहीं, वो मरा नहीं है। वो खेल में मेरी बारी ना देने के लिए मरने का बहाना कर रहा है। अटल ने उसका हाथ पकड़ा और उठाकर खेल के मैदान में ले आए। जब गुरु हरगोबिंद साहब ने यह सुना तो उन्होंने पुत्र को अपने सामने बुलाया और फरमाया, बेटा, अब ये चमत्कार करने के बदले या तो तुम्हें ये संसार छोड़ना होगा या मुझे जाना होगा। बाबा अटल ने अपनी नादानी का मोल चुकाना मंजूर किया और उसी समय वहीं ज़मीन पर लेटकर चोला छोड़ दिया। आपने अमृतसर में हरिमंदिर साहिब के पास उनकी संगमरमर की समाधि देखी होगी। हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी फरमाया करते थे कि ये रिद्धियाँ सिद्धियाँ सत्संगी के मार्ग में वेश्याओं के समान हैं, जो उसकी संपूर्ण कमाई को लूट लेने की कोशिश करती हैं। उनसे हमेशा सावधान रहो। छियालीस। शेक्सपियर का कथन है, सच्चे प्रेम का रास्ता कभी समतल नहीं होता। प्यार जितना सच्चा होगा, रास्ता उतना ही कठिन होगा। यही बात परमात्मा के प्रेम के लिए भी सही है। जितना अधिक आप उसे प्यार करते हैं, उतनी ही अधिक कठिनाइयाँ और आजमाइशें वो आपके रास्ते में खड़ी कर देता है। सोने को शुद्ध करने के लिए उसे आग में तपाना पड़ता है।
पलटू साहब कहते हैं, प्रेम का मार्ग आसान नहीं है। क्या तुम अपना सिर अपने हाथों से काटने को तैयार हो? अगर नहीं तो प्रेम के सपने मत देखो। ये कोई शक्कर की डली नहीं जिसे तुम खा सको। प्रेमी तो दिन रात सूली पर लटका रहता है। वो जीते जी मर जाता है और अपने शरीर व ज़िंदगी की सब इच्छाओं को त्याग देता है। उसके शरीर में एक बूंद भी रक्त बाकी नहीं रहता। ना वो रोता है और ना कभी उसके दिल से कोई आह ही निकलती है। हर तरह की मान बड़ाई को छोड़कर वो अपने आप को भोजन और निद्रा से भी दूर रखता है। वे लोग कितने मूर्ख हैं जो प्रेम को अपने मौसी के घर की दावत समझकर प्रेमी बनते हैं। सैंतालीस। हम अपने अनमोल मनुष्य जन्म को किस प्रकार विषय भोगों में बर्बाद कर देते हैं और इनकी देन क्या होती है? सिर्फ़ कष्ट, रोग, पीड़ा और दुख। असल में परमात्मा ने कृपा करके हमें मनुष्य जन्म की जो बहुमूल्य सौगात दी है, उसकी कीमत की समझ शायद हमें है ही नहीं। निचले दर्जे के करोड़ों जन्मों के बाद हमें मनुष्य का जन्म मिलता है। कीड़ों, पक्षियों और पशुओं के जन्म में भी हमें पिता, माता, पत्नी और बच्चे मिले थे। प्रेम, घृणा, काम, भूख और लोभ का अनुभव हमने तब भी किया था। फिर मनुष्य की श्रेष्ठता किस बात में है? दयामय दाता यानी परमात्मा द्वारा हमें बुद्धि देने का मुख्य उद्देश्य यही था कि हम इसी जन्म में अपने आप को पहचानें, मालिक की तलाश करें और उसे प्राप्त कर लें। अगर हम ये ना कर सकें तो पशुओं से अच्छे नहीं हैं। इसलिए हमें चाहिए कि परमात्मा को पा सकने के अवसर का पूरा फ़ायदा उठाएँ। अड़तालीस। बुराई का रुख नीचे की ओर होता है। सिर्फ़ एक बुरा विचार भी मनुष्य को ब्रह्मांड की दिव्य ऊंचाइयों से नरक के निचले खंड में ले आता है। जैसे बर्फ़ की चोटी से फिसलकर मनुष्य सीधा नीचे आता है, उसी प्रकार एक वासना पूर्व भाव भक्त को नीचे खींच लेता है। काम और परमात्मा का प्रेम एक दूसरे के विरोधी हैं। किसी भी हृदय में दोनों एक साथ नहीं रह सकते। जहाँ काम है, वहाँ मालिक का प्यार नहीं है, और जहाँ मालिक का प्यार आ बसता है, वहाँ से काम गायब हो जाता है। उनचास। कष्ट, पीड़ा, दुख और रोग हमारी खूब सफ़ाई करते हैं। वे हमें बेहतर इंसान बनाते हैं और परमात्मा के नज़दीक ले आते हैं। भगवान कृष्ण भागवत में उद्धव से कहते हैं, मैं अपने सबसे प्यारे भक्तों को तीन दुर्लभ उपहार या सौगातें देता हूँ। वे हैं गरीबी, बीमारी और निरादर।
ईसा मसीह ने सच ही कहा है कि किसी अमीर आदमी के परमात्मा के देश में प्रवेश पाने से ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना कहीं आसान है। भगवान कृष्ण ने शरीर के प्यार, शेखी, घमंड और सांसारिक पदार्थों के मोह को परमात्मा की प्राप्ति के मार्ग में रोड़े बतलाया है। सरदार बहादुर महाराज जगत सिंह जी की पुस्तक आत्मज्ञान का समापन। कॉपीराइट 1980 2012 Radha Soami Satsang Beas. Audio copyrights 2020 Radha Soami Satsang Beas.